के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि कल की expiry किस लेवल पे हो सकती है और expiry पे आपको क्या सावधानियाँ रखनी है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑप्शन चेन डाटा पे और समझते हैं यहाँ पे कि आज की सेलिंग के बाद निफ्टी और bank nifty का व्यू कैसा रहेगा। कल है expiry और expiry पे क्या शॉर्ट कवरिंग होगी या फिर मार्केट रेंज बाउंड रहेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज के मार्केट की। तो मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए थे। मैंने आपको बताया था कि हमारा ये जो लो बना है अगर ब्रेक होता है तो आपको एक सत्रह हज़ार आठ सौ अस्सी, आठ सौ पचास तक की गिरावट देखने को मिलेगी। और यहाँ पे कल के वीडियो में भी मैंने आपको क्लियरली बताया था कि अठारह हज़ार के ब्रेक होने पे आप शॉर्ट कर सकते हो, सत्रह नौ सौ का आपका टारगेट यहाँ पे बन सकता है। तो मॉर्निंग में ही इसने ऑलमोस्ट जो लो बनाया था वो अठारह हज़ार छब्बीस का बनाया, फिर रिकवरी आई और फिर इसने अठारह हज़ार को ब्रेक करके ऑलमोस्ट हमारे सारे इंट्राडे के टारगेट यहाँ पे अचीव हुए हैं। अब यहाँ पे अगर हम समझने की कोशिश करें तो कल क्या हो सकता है इसको हम समझते हैं। तो सबसे पहली चीज़ कि यहाँ पे अगर ऑप्शन चेन डाटा को हम देखने की कोशिश करें तो एक बार रिफ़्रेश करता हूँ डाटा और यहाँ पे हमें क्लियरली पता चलेगा कि अगर आप यहाँ पे समझने की कोशिश करोगे ऑप्शन चेन डाटा में तो 18,000 का जो लेवल है ये आप देख रहे हो, ये लेवल पे जो पुट राइटिंग है वो करीब करीब 31.5 लाख के ओपन इंटरेस्ट के साथ यहाँ पे अभी भी स्टिल बनी हुई है, बट काफ़ी हद तक यहाँ पे लॉन्ग अनवाइंडिंग भी देखी गई है। आप देख सकते हो यहाँ पे 24% ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे घट के आया है। कॉल राइटिंग की बात करें तो यहाँ पे 70 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हुआ है, जो कि ये इंडिकेट कर रहा है कि भैया कल के लिए आपके पास जो सबसे इम्पोर्टेंट लेवल होगा वो 18,000 ही होगा। अगर हम 18,010 और 18,020 के ऊपर टिक जाते हैं, अठारह हज़ार पच्चीस तीस के ऊपर अगर हम टिक जाते हैं 5-10 मिनट, तो फिर यहाँ पे ये जो शॉर्ट्स आज फ्रेश बने हुए हैं काफ़ी हद तक शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ही है आपका 18,000 का लेवल, क्योंकि यहाँ पे जो कॉल राइटर्स हैं ये फ्रेश कॉल राइटर्स हैं, क्योंकि आज और कल की जो गिरावट हुई है उसी में ही यहाँ पे ये आए हैं। सत्रह नौ सौ की बात करते हैं तो स्टिल पुट पे 42 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, कॉल पे सिर्फ 23 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हुआ है। तो इसका मतलब क्या है कि सत्रह नौ सौ आठ सौ अस्सी पे आपको सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा और अठारह हज़ार के ऊपर हम सस्टेन किए 5-10 मिनट तो आपको शॉर्ट कवरिंग की मदद भी मिल सकती है। फिर निफ्टी अराउंड 18,050 और 18,070 तक ईजिली जा सकता है। ये क्लियरली ऑप्शन चेन डाटा हमें बता रहा है। अब चार्ट को हम समझते हैं कि चार्ट पे एक्चुअल में निफ्टी कैसा दिख रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम चलते हैं और चार्ट को देखते हैं। तो डे चार्ट पे हमें दिखाई देगा क्लियरली, अगर आप डे चार्ट देखोगे तो एक अच्छा खासा करेक्शन ऊपर से हमें देखने को यहाँ पे मिला है। सबसे इम्पॉर्टेंट लेवल है कि आप ये देख रहे हो कि अगर मैं यहाँ पे आवरली चार्ट लगाता हूँ तो ये हमारा एक लेवल था जहाँ से हमें एक करेक्शन देखने को मिला था। आप देख सकते हो यहाँ पे इसको मैं मार्क करता हूँ, ये हमने हाई बनाया था, उसके बाद ये गैप डाउन, ये लेवल मार्क करता हूँ जो हमने हाई बनाया था, उसके बाद हमने यहाँ पे एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली थी हमें, ये आप देख सकते हो ये एक गैप डाउन ओपनिंग थी। फिर हमने अगले दिन दोबारा से करेक्शन दिखाया और फिर हम दोबारा से अपने मोमेंटम में चले गए थे, ठीक है। एग्जैक्टली इसी लेवल पे आके ये हॉल्ट किया, आप देख सकते हो लास्ट की कुछ कैंडल्स आपको यहाँ पे बिल्कुल कंसोलिडेशन की दिख रही हैं। तो सिंपल सी चीज़ है, 18,000 के ऊपर आप निकलते हो दोबारा से, जाहिर सी बात है आप पॉजिटिव ट्रेंड में दोबारा से आ जाओगे, क्योंकि 18,000 ही एक साइकोलॉजिकल लेवल है। इसके ऊपर दोबारा से ट्रेड करना स्टार्ट किए तो आपको लिए एक पॉजिटिविटी यहाँ पे बनती हुई दिखाई देगी, ठीक है। जब तक 18,000 के नीचे ट्रेड कर रहे हो तब तक आप यहाँ पे नेगेटिव हो स्टिल, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अब चलते हैं एक शॉर्टर टाइम फ्रेम में, देखते हैं कि शॉर्टर टाइम फ्रेम में निफ्टी कैसा दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि ये जो लेवल है जो हमने मार्क किया है ये इंपॉर्टेंट लेवल है, और हमारे पास जो रेजिस्टेंस है फ़िलहाल वो है हमारे पास 18,000 का। अगर ये ब्रेक होता है तो फिर हम अपने आज के हाई तक ईजिली जा सकते हैं, ठीक है ना। तो जो भी शॉर्ट कवरिंग आएगी इसके ऊपर ही आएगी। तो ये जो स्विंग है, ये छोटे-छोटे ये जो स्विंग है, ये सारे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, मार्केट इस तरीके से बिहेव करने की कोशिश करेगा। पहले ऊपर गया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके थोड़ा नीचे आएगा, फिर हो सकता है इसको इस तरीके से ब्रेक करे, फिर ऊपर निकलेगा, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके फिर दोबारा इसको ब्रेक करने की कोशिश करेगा। इस तरीके से मार्केट ऊपर जाएगा। तो ये जो रेजिस्टेंस है छोटे-छोटे ये, ये जो स्विंग बने हुए हैं, ये फ़िलहाल मार्केट में एक रेजिस्टेंस की तरह यहाँ पे एक्ट कर सकते हैं। तो मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल रहेगा, आपको ऐसा मार्केट इस तरीके से मूव नहीं करेगा, ये थोड़ा सा इस तरीके से मूव करेगा। यू गया ऊपर, फिर एक पूरा एक करेक्शन दिखाएगा, फिर थोड़ा सा ऊपर जाएगा, फिर एक करेक्शन दिखाएगा, इस तरीके से मार्केट ऊपर जाएगा। और अगर हम आज के लो के नीचे निकलते हैं, क्योंकि आज के लो को इसने होल्ड करने की कोशिश करी थी, एंड ऑफ the day आप देख सकते हो कि इसने होल्ड किया, और अगर आज के लो के नीचे निकलते हैं हम तो यहाँ पे जो वीकनेस है वो थोड़ी सी और गहरा सकती है। फिर हम 17,700 के टारगेट के लिए यहाँ पे निफ्टी को शॉर्ट कर सकते हैं। कल है expiry, तो, तो expiry पे थोड़ी सी वॉलेटिलिटी बनी रहेगी, तो उसके लिए आप पहले से ही प्रिपेयर रहिएगा। कोशिश ये करिएगा थोड़ी सी कम क्वांटिटी में काम करिएगा। और अगर 18,060 के ऊपर निफ्टी टिकता है तो फिर आपको एक शॉर्ट कवरिंग मूव भी देखने को मिल सकता है अराउंड 18,150 तक का, यानी 18,100 अगर देखा जाए तो 150 तक का आपको यहाँ पे एक शॉर्ट कवरिंग मूव भी देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए 18,000। अगर 18,000 के ऊपर निकलते हैं और पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनाता है, यानी सिंपल सी चीज़ है, इस तरीके का प्राइस एक्शन बनाता है, तो फिर हम यहाँ पे छोटी सी क्वांटिटी में एक 50 से 60 पॉइंट के लिए हम निफ्टी को बाय कर सकते हैं। ये है निफ्टी का। अब बात कर लेते हैं bank Nifty. तो Bank Nifty को देखते हैं सबसे पहले कि Bank Nifty कैसा दिख रहा है।
bank Nifty में सबसे अच्छी चीज़ क्या हुई है, आज के दिन में इसने अठारह हज़ार अड़तीस हज़ार को ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद जो क्लोजिंग आई है वो ऊपर की ही आई है। एक चीज़ आप ये समझ लीजिए कि अगर bank Nifty में हम देखा जाए तो bank Nifty के लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल था वो यही है क्लोजिंग बेसिस का, अड़तीस हज़ार। अड़तीस हज़ार के नीचे आज क्लोजिंग नहीं आई है, तो कहीं ना कहीं देखो निफ्टी इतना वीक था लेकिन Bank Nifty स्टिल उतना वीक नहीं हो पाया। तो कहीं ना कहीं ये जो ट्रेंड बना था कल के ट्रेडिंग सेशन में, उसके बाद ये सेकंड हाफ में गिरावट देखने को मिली because of global market. जिस तरीके से डाउ फ्यूचर 400 पॉइंट नेगेटिव दिखा रहा था और नैस्डैक फ्यूचर करीब 300 पॉइंट, तो उसका इम्पैक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिला था। बट अब पिक्चर थोड़ी सी चेंज हो गई है। अगर ये यहाँ पे इसी चैनल में ये होल्ड करता रहता है और कल इस चैनल में के बाहर नहीं निकलता है, तो जब भी इस चैनल के बाहर निकलेगा तब आपको एक अच्छी ट्रेड मिल सकती है और वो ट्रेड आपको एक बड़ा मोमेंटम दे सकती है। ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। तो आपको क्या चीज़ का ध्यान रखना है, आपको यही चीज़ ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पे ये जो चैनल है जो आज निफ्टी ने बनाया है, इस चैनल को आपको बहुत ध्यान से मार्क कर लेना है। इसका ये अठारह हज़ार दो सौ पचास हो गया और नीचे आपके पास सैंतीस हज़ार आठ सौ हो गया। अड़तीस हज़ार दो सौ पचास और सैंतीस हज़ार। इस चैनल का ब्रेकआउट आएगा ना, इस चैनल का अगर ब्रेकआउट आएगा ऊपर की तरफ तो आपको जो मोमेंटम है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे एक मोमेंटम देखने को मिला था, उसके बाद फर्दर सेलिंग आ नहीं पाई, तो फिर ये दोबारा से ये जो शॉर्ट्स बने ये कवर होते हुए दिखाई देंगे और मार्केट फिर बहुत अच्छा मूव दिखा सकता है अगली expiry में। अगर यहाँ पे हम बात करें जो ट्रेंड लाइन की, अगर हम जो हम पिछले कुछ दिन से फॉलो अप कर रहे थे, जो कि ये ट्रेंड लाइन थी, ठीक है, कल इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होने के बाद ये अच्छा मूव आया था, तो आज एग्जैक्टली इसने इसी ट्रेंड लाइन पे जाके कहीं ना कहीं ये इसको रिस्पेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। तो अगर दोबारा इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जाता है और अड़तीस हज़ार दो सौ पचास के ऊपर निकलता है Bank Nifty, तो हम मैं यहाँ पे पॉजिटिव रहूँगा और फिर आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है नेक्स्ट सीरीज़ में। और जब तक ये नीचे सैंतीस हज़ार सात सौ पचास के नीचे क्लोजिंग नहीं दे रहा, तब तक यहाँ पे कंटिन्यूस सेलिंग फिलहाल नहीं देखने को मिलेगी। आपको थोड़ा वॉलेटिलिटी इसी तरीके का ये जिगजैग मूव देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप इस चैनल का ब्रेकआउट होने का वेट करिए अगर आपको एक बड़ा पैसा बनाना है तो। जब इस चैनल का ब्रेकआउट होगा तो आपको एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा, क्योंकि अब है लास्ट सीरीज और बजट से पहले एक और अच्छा मूव Bank Nifty के अंदर आ सकता है, तो इसको आप पहले से ही यहाँ पे फोकस में ज़रूर रखिएगा। बात कर लेते हैं ग्लोबल मार्केट की। तो ग्लोबल मार्केट अगर हम देखें यहाँ पे, करेंटली देखो आपका जो डाउ फ्यूचर जो सुबह करीब 200 पॉइंट नेगेटिव था वो आपका 85 पॉइंट पॉजिटिव हो चुका है। नैस्डैक फ्यूचर करीब 66 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है, जो कि सुबह करीब 150 पॉइंट नेगेटिव था। तो कहीं ना कहीं आज यूएस में जो कल एक हैवी सेल ऑफ देखने को मिला था, आज उसका बाउंस बैक देखने को मिलेगा। अगर ये बाउंस बैक स्ट्रांग होता है तो जाहिर सी बात है कि हम भी ऊपर खुलेंगे और उसके बाद देखते हैं कि हम फर्दर बढ़ते हैं या फिर हम वॉलेटिलिटी क्रिएट करते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान से काम कर लीजिएगा, कम क्वांटिटी में करिएगा, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल ज़्यादा रहे एज़ कंपेयर टू ट्रेंडिंग में। अगर ट्रेंडिंग बनता है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ यहाँ पे मार्केट जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो वॉलेटिलिटी ही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। तो ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। एक पॉजिटिव ट्रेंड के लिए एक अच्छा है कि ये अड़तीस हज़ार दो सौ पचास के ऊपर Bank Nifty सस्टेन करे और निफ्टी अपना अठारह हज़ार पचास के ऊपर दोबारा से यहाँ पे सस्टेन करे, तो फिर आपको एक पॉजिटिव ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।